बड़ी खबार अरणाचल प्रदेश मामले में बीजेपी को बड़ा जटका लगा है कि इन सरकार को जटका सुप्रमकौट ने कहा कि राज़पाल को विधानसभा का सत्र जल्दी बुलाने का अधिकार नहीं था और 15 दिसंबर को जो स्टेटिस था बही बहाल होगा यानि कि उसके बात के फैसले निश्प्रभा भी माने जाएंगे सम्विधानिक पीट का फैसला आज सुप्रीम कोट के सम्विधानिक पीट ने एक बहुती महत्वपूल फैसला दिया है जिससे सुप्रीम कोट ने महा महीम गवनर साथ ने जो मेसेज और जो डारेक्शन्स 9 दिसेंबर को इशू किये थे for convening the assembly by preponing the assembly और उसमें जो no confidence motion speaker का गेंस्ट और government का गेंस्ट पास हुआ था 16 और 17 दिसेंबर को वो सब quash कर दिया गया है as violative of Indian constitutional provisions सुप्रीम कोट ने ये भी direction दिया है कि the status को जो स्थिती 15 डिसेंबर की थी उसको restore किया जाए 15 डिसेंबर को टुकी साथ चीफ मिनिस्टर थे इसने सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि एक प्रकार से कि टुकी साथ फिर से चीफ मिनिस्टर बनेंगे इसके आगे ये judgment गवनर के conduct पे बहुत बड़ा question चिन उठाता है क्या गवनर इस प्रकार से कारवाई कर सकते हैं जिसमें constitution provisions का बिलकुल अंदेखी हो rule of law की अंदेखी ह और ऐसा लगने लगे देश में जैसे कि कोई कानून विवस्ता ही नहीं है हमको सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले में गर्व है हमको आज फिर एक दफ़े सुप्रीम कोर्ट ने इस देश को बताया है कि इंडियन जुडिशरी एक बहुत strong independent and reliable institution है जो party politics से उठके constitution की रक्षक ह और जब भी ऐसा कोई crisis आता है तो सुप्रीम कोर्ट constitutional voice से अपना judgment जवाब देती है और जरूर थोड़ा सा विलाम हुआ जिसके लिए आज court ने sorry भी बोला और उसके बाद एक ऐसा इतिहासिक फैसला दिया जो इस देश के constitution हिस्ट्री के लिए एक बहुत ही महत्यकून कड़ तो कुल मिलाकर पहली चीज विधानसभा सत्र जल्दी बुलाने का अधिकार राजजपाल को नहीं था सुप्रम कोर्ट ने अपने statement में ये कहा दूसरी तरफ राजपाल के फैसले को असंबधाने कोर्ट की तरफ से बताया गया है ये बड़ा जटका बीजेपी के लिए मान जा सकता है और सबसे important बात अब Congress की सरकार बहाल होगी अरुनाचल प्रदेश में